अस्सलाम वालेकुम viewers, welcome back to our channel K Q creations. आज का हमारा टॉपिक है अबाउट overthinking, कि आप overthinking को किस तरह से स्टॉप कर सकते हैं। इससे पहले अगर आप हमारी ये वीडियो पहली मरतबा देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और bell icon को प्रेस करना मत भूलिएगा, ताकि आपको हमारे मज़ीद कंटेंट की नोटिफिकेशन मिल सके। First of all the thing is to make clear to overthinking is not bad और not a big problem, but आपकी ये चॉइस है कि आप सोचते क्या हैं। ये सब आपकी सोच पे इन्हिसार करता है। आप पॉजिटिव थिंकिंग भी कर सकते हैं, नेगेटिव भी कर सकते हैं। एक चीज़ होती है कि आप पॉजिटिव वे में कोई चीज़ सोच रहे हैं और उसको सोचे चले जा रहे हैं, इट्स कॉल्ड पॉजिटिव थिंकिंग, ठीक है। उस पर जितनी भी आप overthinking करते हैं इट्स नॉट बैड. लेकिन अगर वही overthinking आप किसी गलत चीज़ पे करें तो ये गलत है, ये एक नुकसानदेह चीज़ है और डेफिनेटली उस चीज़ का अच्छा असर आपकी सेहत पर भी पड़ेगा। Now what is negative thinking and where it based on? Negative thinking हमेशा हमारे इल्यूजन्स पे, हमारे बिलीफ पे बेस करती है। Now what is illusions? Illusion वो ख़याली दुनिया है या उस सानवी दुनिया का नाम है जिसका हकीकत से कोई ताल्लुक वास्ता नहीं है। अब आप बैठे हैं और कुछ सोच रहे हैं और सोचते चले जा रहे हैं। आप जानते हैं कि वो सोच हकीकत से कोई ताल्लुक नहीं रखती, लाइक आपकी कोई प्लानिंग भी हो सकती है, आप उसको सोचते चले जा रहे हैं, सोचते चले जा रहे हैं, एक ख़याल आपके दिमाग में उसके बारे में चलने लगा है। कुछ लोगों के साथ होता है कि वो उस दुनिया में इतने ज़्यादा मसरूफ़ हो जाते हैं कि एक पिक्चर, एक पिक्टोरियल व्यू उनके माइंड में चलने लग जाता है उस चीज़ का। अब आप डेफिनेटली जानते हैं कि इस चीज़ में कितने सारे पहलू ऐसे हैं जो गलत हैं, जो गलत सोच है, लेकिन आप उस सोच को स्टॉप नहीं कर पा रहे और आप उस ख़याली दुनिया से निकल ही नहीं पा रहे। अब आते हैं पॉजिटिव थिंकिंग पे। अब ये वो सोच है जो फ़ौरन से आपके दिमाग में आते ही सब चीज़ों को क्लियर कर देती, यानी एक दफ़ा कुछ क्लियर हो जाने के बाद किसी सवाल की गुंजाइश बाकी नहीं रहती आपके माइंड में। मसलन खुदा, अब सवाल आता है खुदा है या नहीं है। अब आपको यकीन कैसे है कि खुदा की ज़ात मौजूद है? डेफ़िनेटली आप अपनी सराउंडिंग्स को देखते हैं, आप अपने होने पे गौर करते हैं कि हम क्या हैं, तो डेफ़िनेटली हर चीज़ में आपको खुदा नज़र आता है, क्योंकि खुदा ही वो ज़ात है जिसने इतनी बड़ी दुनिया को तख्लीक दिया है। अब ये थिंकिंग यहीं पे क्लियर हो जाती है, इस बात के बाद कोई सवाल आपके पास नहीं रहता। आप बिल्कुल क्लियर्ड हो जाते हैं कि आप बात ही उस ज़ात के बारे में करें जिसके बारे में कोई सवाल उठाया जा ही नहीं सकता। अब आपके सामने एक और इंसान है जो किसी और रिलीजन से, किसी और मज़हब से ताल्लुक़ रखता है, वो डेफ़िनेटली आपसे अपने मज़हब के अकॉर्डिंग बात करेगा, और दूसरी तरफ आप हैं जो हंड्रेड परसेंट श्योर हैं।
तो वो जो बंदा आपसे बात करेगा तो अपने रिलीजन के अकॉर्डिंग करेगा और वो चीज़ आपको नेगेटिव वे में लेके जाएगी। लाइक आप उसमें कंफ्यूज हो जाएंगे, आप उसमें स्टक हो जाएंगे। ऐसी जगहों पे एक तनाज़ा कायम हो जाता है कि सच कौन बोल रहा है, कौन ठीक है, इसके बारे में अगर बात की जाए तो it's called negative thinking. Because किसी चीज़ में कन्फ्लिक्ट आ जाना, किसी चीज़ में कोई तनाज़ा इंसान को नेगेटिव थिंकिंग की तरफ लेके जाता है, बिकॉज़ एक इमेजिनेशन कायम हो जाती है। आपको खुदा के होने का यकीन है, इट्स रियलिटी, लेकिन जब आप एक सोच में पड़ जाते हैं कि यार ये बंदा ठीक बोल रहा है या मैं ठीक बोल रहा हूँ, तो इट्स कॉल्ड कन्फ्लिक्ट, और ये कन्फ्यूजन आपको नेगेटिव थिंकिंग की तरफ लेके जाती है। अब एक मिसाल है, आप डिफरेंट स्कॉलर्स की वीडियोस देखते हैं, सब स्कॉलर्स डेफिनेटली उनकी रिसर्च होती है, वो कुछ पढ़ के कुछ रिसर्च करने के बाद ही कुछ ना कुछ बोल रहे होते हैं। लेकिन आपने नोटिस किया होगा कि आप एक स्कॉलर की बात सुन के जाते हैं, उसी टॉपिक पे आप दूसरे की तरफ जब जाते हैं तो कुछ चीज़ें आपको कंफ्यूज कर देती हैं। लाइक एक ने अगर किसी चीज़ पे बयान दिया है, उसका एक बयान आपने सुना है, ठीक है, आप दूसरे स्कॉलर की बात सुनने के लिए चले गए हैं और थोड़ी सी भी चीज़ डिफरेंट है तो वो आपके माइंड में कॉन्फ्लिक्ट पैदा कर देगी और आपको सोचने पे मजबूर कर देगी। तो इस कॉन्फ्लिक्ट को ख़त्म करने के लिए आपने एक पॉजिटिव रास्ता चूज़ करना है। अब पॉजिटिव रास्ता क्या है कि आप उस चीज़ को जाके क्लियर कर लें। क्लियर किस तरह से करेंगे आप उसको, कि आप जाएंगे और कुरान मजीद से रिसर्च करेंगे, आप उसको पढ़ेंगे जो अल्लाह ताला की कलाम है, जिसमें अल्लाह ताला ने सीधा रास्ता दिखाया है। और जब उसको आप पढ़ना स्टार्ट करेंगे तो आपको हर सवाल का जवाब मिल जाएगा, हर चीज़ आपके लिए क्लियर्ड हो जाएगी। अब कुछ लोग ऐसे आते हैं जो लोगों के बारे में जजमेंट्स करते हैं। लाइक एक इंसान है, उसके साथ आप बैठे हैं, वो आपके बारे में अच्छी बातें कर रहा है या आपके साथ पॉजिटिव वे में बात कर रहा है, लेकिन आपने किसी से सुना है, अब ये एक बिलीफ है, ठीक है, नॉट रियलिटी। आपने उसके बारे में सुना है कि वो आपके बारे में नेगेटिव थॉट शेयर कर रहा था। अब आपके माइंड में एक कॉन्फ्लिक्ट क्रिएट हो गया है। वो क्या है कि आपके बारे में वो नेगेटिव थॉट कैसे पेश कर सकता है जबकि वो आपके सामने तो बहुत अच्छा है। अब इस चीज़ को लेके आप अपने दिमाग में जहर घोलते रहते हैं, आप अपने दिमाग में इस चीज़ को लेके ख़ुद को हर्ट करते रहते हैं। तो इसका पॉजिटिव सोल्यूशन भी तो है जो रियलिटी पे बेस करता है। Go and let them clear. अपने सब प्रॉब्लम्स का सोल्यूशन क्लियर करें, आप जाके उसको डिस्कस करें ताकि सब क्लियर हो जाए। आप उसको क्लियर नहीं कर सकते तो सिंपल सी बात है, आप उसको अपने दिमाग से रिमूव करने की कोशिश करें, बिकॉज़ जो आप सोच रहे हैं वो आपका अमल है, लेकिन जो उसने किया वो उसका अमल है। आपकी ये overthinking उस बंदे की ज़ात पे कोई असर नहीं मुरत्तब करेगी, ये आपकी अपनी ज़ात पे असर करेगी, ये आपकी अपनी हेल्थ पे असर करेगी।
One thing to make it clear कि कोई इंसान साफ़ शफाफ नहीं होता। हर इंसान में कोई ना कोई खामी, कोई ना कोई खूबी ज़रूर होती है। आप खुद पे फोकस करें। क्या आप में सिर्फ खूबियाँ हैं, आप में कोई खामी नहीं है? या आप किसी के बारे में कुछ नेगेटिव नहीं सोचते? आप सबके बारे में सब कुछ अच्छा सोचते हैं? नहीं, हम में भी कुछ ना कुछ बुराइयाँ हैं। कोई इंसान फरिश्ता नहीं होता। अब जब आप खुद नेगेटिव चीज़ सोच रहे हैं कि यार उसने मेरे बारे में बात की थी, आप पॉजिटिव वे में भी तो सोच सकते हैं कि यार अगर उसने की थी शायद कुछ सोच के किया हो, वो मेरे साथ अच्छा भी तो था। आप अच्छी चीज़ को याद रखें, आप उस चीज़ को अपने जहन से रिमूव कर दें, उसको भूल जाएं जो बुरा हुआ था। अब वो एक आपका बिलीफ था जो आपके माइंड में चल रहा था, लेकिन आपको ये सब बैठ के क्लियर करने के बाद या अपने माइंड से रिमूव करने के बाद जो सुकून मिलता है, इट्स रियलिटी। हमेशा याद रखें, ये जो चीज़ें, ये जो बातें आप अपने अंदर स्टॉक करते चले जाते हैं, ये स्टॉक आपको अंदर ही अंदर खाता है। ये आप जो कुढ़ते रहते हैं, ये आपको एक दिन नेगेटिव overthinking का मरीज़ बना देता है। तो काइंडली इस चीज़ से बचें, इस चीज़ से ख़ुद को सेव करने की कोशिश किया करें। जब भी कोई नेगेटिव थिंकिंग आपके दिमाग में चलने लगे, उसको छोड़ के आप ख़ुद को मसरूफ़ कर लें किसी अच्छे काम में, ताकि ये overthinking, ये नेगेटिव overthinking आपके दिमाग से एकदम से रिमूव हो जाए, एकदम से आप उसको एग्ज़िट कर पाएँ, तभी आप कामयाब भी हो सकते हैं। Now the question is how to forget और how to exit. कोशिश करें अपने इर्द गिर्द की पॉजिटिव चीज़ों को देखें, अपने इर्द गिर्द की अच्छी चीज़ों पे तवज्जो दें और बुरी चीज़ों को इग्नोर कर दें, उनको बिल्कुल रद्द कर दें। जो जैसा है उसको वैसा रहने दें। किसी के आपको गलत कहने से आप गलत नहीं हो जाएंगे या किसी के आपको बुरा कहने से आप बुरे नहीं बन जाएंगे। आपकी अपनी एक पर्सनैलिटी है, आपकी अपनी एक पहचान है, आप ख़ुद को अच्छा इंसान प्रूव करेंगे। या एक चीज़ आपके माइंड में होती है कि किसी ने हमारे साथ गलत किया है, तो देखें वक्ती तौर पे उसने आपका नुकसान किया है, लेकिन वो आपके लिए नेक्स्ट टाइम के लिए एक लेसन है, एक चीज़ है जो आपने सीखी है। ठोकर लगेगी तो उठना सीखेंगे ना। याद रखें, दुनिया में कोई चीज़ बेमकसद नहीं होती, किसी न किसी चीज़ की, किसी न किसी चीज़ के वजूद की कोई ना कोई वजह ज़रूर होती है और इसका तअय्युन आपने ख़ुद करना है कि उसकी जगह गलत है या ठीक। अगर आप इसको पॉजिटिव वे में लेके जाएंगे तो ये एक अच्छी चीज़ भी साबित हो सकती है। वक्ती आपको तकलीफ़ हुई है, आप हर्ट हुए हैं, लेकिन आने वाले वक्त में आपके लिए वो एक लेसन है। आप आइंदा उस चीज़ से एहतियात करेंगे, आप बच के चलना सीख जाएंगे। छोड़ दें इस बात को कि कोई आपके बारे में क्या सोच रहा है। अपने दिल पे हाथ रखें और पूछें कि आप ठीक हैं, क्या आप क्लियर हैं अपनी बात में? और जब जवाब आ जाए ना कि हाँ मैं बिल्कुल क्लियर हूँ, तो उस टाइम छोड़ दें लोगों को जो वो सोचते हैं उनकी सोच पे, वो उनका अपना अमल है। क्योंकि बात फिर से वही आ जाती है कि आप अगर एक चीज़ को सोचे चले जा रहे हैं कि उसने मेरे बारे में ये सोचा है, तो उस इंसान पे ज़रा सा भी फ़र्क नहीं पड़ना आपकी सोच का। फ़र्क पड़ना है तो आपकी अपनी ज़ात पे, आपकी अपनी सेहत पे, आपकी अपनी मेंटल, आपकी अपनी दिल की कंडीशन पे। और आप उन बातों को अपने दिल में लेके कभी भी खुश नहीं रह पाएंगे। जिस दिन आप इस बात को समझ जाएंगे उसी दिन आपकी ज़िंदगी में हंड्रेड परसेंट सुकून आने लगेगा। और जब आपका दिल और दिमाग मुतमईन हो जाए तो आपकी लाइफ बहुत हद तक आसान हो जाती है। One thing to understand is कि आप ख़ुद को, अपनी सोच को किस तरह से कंट्रोल करते हैं। आपका ज़रा सा भी गलत बिलीफ आपकी सारी रियलिटी को डिस्ट्रॉय कर सकता है और आपकी एक रियलिटी आपकी सारी इल्यूजन को डिस्ट्रॉय कर सकती है।
तो ये आप।
पे है कि आप अपने नफ्स को, अपनी सोच को किस तरह से काबू करना सीखेंगे। सो व्यूअर्स, ये था हमारा आज का टॉपिक। मिलते हैं अगली वीडियो में विद मोर इंफॉर्मेटिव टॉपिक। उससे पहले अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो अपने दोस्तों के साथ इसको शेयर करना मत भूलिएगा। नाउ स्टे ट्यून्ड। अल्लाह हाफिज़।